सावन का महीना शुरू होने वाला है, जहाँ देश के हर कोने में शिव भक्तों की कावड़ यात्रा शुरू होने वाली है। वहीं कावड़ यात्रा से जुड़ी सरकार ने नए नए गाइडलाइन भी जारी करने की तैयारी में है। कावड़ यात्रा शुरू होने से पहले एक नया विवाद भी शुरू हो गया है। मुजफ्फरनगर में पुलिस प्रशासन ने एक आदेश जारी किया, जिसमें कहा गया कि कावड़ यात्रा में पड़ने वाली सभी रेडी पटरी वाली दुकानों को अपनी रेडी के आगे अपना नाम लिखना होगा, ताकि लोगों को पता चल सके कि उनको कहाँ से सामान खरीदना है और कहाँ से नहीं। ये खबर जैसे ही संज्ञान में आया वैसे ही बवाल मच गया। वहीं प्रशासन ने इस फैसले पर सरकार और प्रशासन की खूब आलोचना हुई। बात आइडेंटिटी की थी तो एक बड़ा तबका भी इसके खिलाफ प्रशासन के इस फैसले पर मोर्चा खोल दिया। एआईएमआईएम मुखिया असदुद्दीन ओवैसी ने कावड़ यात्रा को लेकर मुजफ्फरनगर पुलिस के निर्देश पर नाराजगी जाहिर की है। खाने पीने की चीज़ें वाले ठेलों पर दुकानदारों के नाम लिखने के मामले पर उन्होंने प्रशासन और सरकार को घेरा है। ओवैसी ने कहा कि ऐसा लग रहा है कि उनमें हिटलर समा गए हैं। इसके साथ ही ओवैसी ने श्रीनगर में मुहर्रम के जुलूस में फिलिस्तीनी झंडा लहराने वाली घटना और असम के सीएम के बयान पर भी हमला बोला है। ओवैसी ने कहा कि उत्तर प्रदेश की सरकार छुआछूत को प्रमोट कर रही है। उन्होंने दावा किया कि मुजफ्फरनगर के ढाबों से मुस्लिमों को नौकरी से निकाल दिया गया है। सूबे के सीएम पर हमला बोलते हुए ओवैसी ने कहा कि ऐसा लग रहा है कि उनमें हिटलर समा गए हैं। क्या आप एक ही समुदाय के लिए काम करेंगे? एआईएमआईएम मुखिया असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि हिंदू संगठनों के दबाव में ये सब किया जा रहा है। ये मुसलमानों को सेकेंड ग्रेड सिटीजन बनाना चाहते हैं। बीजेपी को मुसलमानों से नफरत क्यों है? बीजेपी अपनी नफरत का इजहार कर रही है, मुसलमानों के खिलाफ खुलकर आ गई है। लोकसभा में शपथ लेते हुए जय फिलिस्तीन का नारा लगाने वाले ओवैसी ने जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में मुहर्रम के जुलूस में फिलिस्तीनी झंडा लहराने वाली घटना का जिक्र करते हुए बीजेपी पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि आपको फिलिस्तीन का झंडा लहराने में क्या दिक्कत है? अमेरिका का फ्लैग लहराया जाता है तो कुछ नहीं होता है। असदुद्दीन ओवैसी ने असम के सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा के उस बयान पर भी पलटवार किया है, जिसमें उन्होंने बुधवार को कहा था कि राज्य में मुस्लिम आबादी बढ़कर चालीस फीसदी हो गई है। पूर्वोत्तर राज्य में ये जनसंख्या परिवर्तन बड़ा मुद्दा है। इस पर ओवैसी ने कहा कि असम के मुख्यमंत्री झूठे हैं। एआईएमआईएम मुखिया ने कहा कि उनके झूठ की वजह से पूरा एडमिनिस्ट्रेशन मुसलमानों से नफरत कर रहा है। अगर चालीस फीसदी मुसलमान हैं तो दिक्कत क्या है? आपको शर्म आनी चाहिए कि आप मुसलमानों से नफरत कर रहे हैं। उन्हें कावड़ यात्रा से पहले मुजफ्फरनगर में ठेलों पर दुकानदारों के नाम लिखने के मामले पर भी प्रतिक्रिया दी है।